सुप्रभात। अध्ययन के क्रम को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि हमने सोलहवें पंद्रहवें श्लोक में देखा कि भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि जिस प्रकार से तुम्हारे पूर्वजों ने कर्म किया है, या हमारे पूर्व काल में कैसे पूर्वजों ने, जो मुमुक्षु अर्थात मोक्ष को चाहने वाले थे, उन्होंने जिस प्रकार से कर्मों को संपादित किया है उसी प्रकार से तू भी कर्म कर। अब यहाँ पर एक प्रश्न उठ जाता है कि वास्तव में फिर परंपरा प्राप्त कर्मों को जानने की आवश्यकता क्यों है, कि हमारे पूर्वजों ने क्या किया या उसी रीति से हमें करने को करना आवश्यक क्यों है। तो यहाँ जब ये प्रश्न उठता है कि ये कहा जाता है कि मुमुक्षु को कर्म करने की आवश्यकता ही नहीं है, अर्थात जो मोक्ष का अधिकार चाहने वाला है, मोक्ष का इच्छुक है, उस व्यक्ति को कर्म करने का कोई आवश्यकता नहीं है, वो ज्ञान का अधिकारी होता है। तो ऐसे समय पर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब व्यक्ति की ईश्वर की उपासना करने की जो उत्कंठा है, जो उसकी बलवती इच्छा है, उस उत्कंठा से, उस इच्छा से जब बुद्धि निस्वार्थ भावना से, या हम जिसे लगातार कहते आ रहे हैं निरासक्त भाव से संपन्न होने पर शुद्ध होकर पूर्ण रूप से उपासना करने लगती है, उपासना मय हो जाती है, अर्थात उसका जीवन का प्रयोजन ईश्वर भक्ति को ही समर्पित हो जाता है, उसकी उसकी प्राप्ति करना और उसको किस प्रकार से प्राप्त करना है उसी प्रकार के उसकी बुद्धि आकार ले लेती है। तब वो जो भी कर्म करता है शुद्ध भावना से, उसमें उसका स्वार्थ नहीं रहता, वो स्वार्थ रहित हो जाता है, निस्वार्थ हो जाता है। और निस्वार्थ भाव से जब वो कोई भी कर्म संपादित करता है तो वो कर्म बंधन कारक नहीं होता, चाहे वो व्यक्तिगत कर्म करे, चाहे वो सार्वजनिक हित में करे, वहाँ पर वो उसके लिए बंधन का कारण नहीं होता, क्योंकि उसकी बुद्धि जो है वो शुद्ध हो चुकी है और उस शुद्ध बुद्धि से किया गया उसका प्रत्येक कर्म मोक्ष का कारक हो जाता है, उसको बंधन में नहीं डालता है। जिसे हम पहले करते आ रहे हैं कि कर्म का भोग, भोग का कर्म, जैसे कामायनी में कहा है कि हम जैसे कर्म करते हैं वैसा भोग मिलता है और फिर जिस प्रकार से हमारी बुद्धि बनती है उसी के अनुसार हमारा कर्म निश्चित होते हैं। तो ये जो श्रृंखला है, कर्म की जो परंपरा है, वो निरंतर चलती रहती है। और जब व्यक्ति के अंदर, पुरुष के अंदर, किसी के भी जो जिज्ञासु है, उसके मन में उस स्वरूप को जानने की इच्छा बलवती हो जाती है, और उस परम सत्ता को पहचान कर वो उसके जब सारे कर्म उसी को समर्पित हो जाते हैं तो वो कर्म करता हुआ भी मुक्त हो जाता है, वो कर्म उसे बंधन में नहीं डालते हैं। यही उस कर्म का जो है ईश्वरीय अधिष्ठान कहलाता है। या हम कह दें कि वो सब प्रकार से स्वार्थ से रहित होकर उपासना को चाहने वाले जो पुरुष हैं, वो कोई भी जो कर्म करता है, जैसे हमने कहा चाहे वो सार्वजनिक हित में करे या व्यक्तिगत रूप से हित में करे, वो उसके लिए बंधन का कारण नहीं बनते। और इस प्रकार से ये स्पष्ट हो जाता है कि जो व्यक्ति बुद्धि योग से संपन्न होता है, वो अपने ज्ञान के बल से, ज्ञान की सामर्थ्य से, शक्ति से कर्म या अकर्म को समझने में भी समर्थ हो जाता है। क्योंकि अब हम आगे जो श्लोक पढ़ेंगे उसमें कहा गया है कर्म क्या है, इसको कि कर्म क्या है, विकर्म क्या है, अकर्म क्या है, इस बारे में वो यहाँ पे बतला रहे हैं। तो जब तक उसकी बुद्धि शुद्ध नहीं होती, उसमें उपासना की, ईश्वर उपासना की जिज्ञासा बलवती नहीं होती। उपासना करना जो हम एक यांत्रिक भाव से कार्य कर रहे हैं वो एक अलग है, लेकिन जब हमारी प्रत्येक क्रिया में समर्पण आ जाए, भक्ति का भाव आ जाए, हम अपने हर क्रिया में को ईश्वर को समर्पित करने लगें, तो जब इतना व्यक्ति की जो चित्तवृत्ति है सात्विक हो जाती है कि वो अपने प्रत्येक क्रिया को ईश्वर को समर्पित करने में समर्थ हो जाता है, उस समय वो जो भी कर्म करता है वो उसके लिए मोक्ष का कारण होता है। और वास्तव में वही पुरुष या उस स्थिति को प्राप्त व्यक्ति ही, साधक ही, मुमुक्षु, हम उसे जो भी नाम देना चाहें, वही कर्म, अकर्म और विकर्म को के अंतर को पहचान पाता है या उसके अंदर एक सामंजस्य स्थापित कर पाता है। और जब तक बुद्धि योग युक्त नहीं होती तब तक व्यक्ति चाहे कितना ही बड़ा योगी समझ में आए, लेकिन वो अपने अहंकार से ऊपर नहीं उठ पाता है, वो संकुचित विचारधारा का रहता है। और कौन सा कर्म है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है, वास्तव में वो इसको जान ही नहीं पाता। इसीलिए श्री कृष्ण ने पहले स्थित प्रज्ञ का स्वरूप यहाँ पे प्रतिपादित किया है, ताकि जिस व्यक्ति की प्रवृत्ति हो रही है, जो ज्ञान प्राप्त करना चाहता है, जो मुक्त भी होना चाहता है, वो पहले अपने को उस भावभूमि में ले जा कर के प्रतिष्ठित करे या उस अवस्था को प्राप्त करने की चेष्टा करे जहाँ सुख और दुख के बीच में व्यक्ति सामंजस्य स्थापित करना चाह सीख जाए, वो प्रत्येक परिस्थिति को सहज भाव से स्वीकार करना सीख जाए। क्योंकि हमारे संपूर्ण जो क्रियाकलाप हैं उसका उद्देश्य जितने भी विरोधी भाव हैं, जितने भी हमें आपातता जिसके अंदर हमें विरोधी भाव प्रदर्शित हो रहे हैं या वो हमें एक दूसरे के विपक्ष में जाते दिखाई पड़ रहे हैं या नितांत जिसमें हमें भिन्नता का अनुभव हो रहा है, उन दोनों को बीच में एक सामंजस्य स्थापित करना, समत्व बुद्धि लाना, यही हमारे कर्मों का कौशल है, है ना। समत्वम योग उच्यते या योगा कर्मसु कौशलम, ये दोनों ही जो वाक्य हैं वो हमें जीवन जीने की कला सिखाते हैं और उसको किस प्रकार से हम उस स्थिति को प्राप्त करें, उस दशा को प्राप्त करें, उस अवस्था को प्राप्त करें, इसी के बताने के लिए इस गीता का प्रसार हुआ है या उसका उपदेश हुआ है। अब हम देखते हैं कि यहाँ वो कहते हैं कर्म, विकर्म और अकर्म को जानना चाहिए, समझना चाहिए। तो उसके लिए वो कहते हैं कि विकर्मणो ही अपि बोद्धव्यम किम कर्म किम कर्म इति कवयो अपि अत्र मोहिता। ये अब कल पढ़ चुके हैं, तत्ते कर्म प्रवक्ष्यामि यज ज्ञात्वा मोक्ष से अशुभात, कि कर्म क्या है, अकर्म क्या है, जिसको अभी हमने कहा कि इस संबंध में जो विद्वान हैं, जिन्होंने स्वयं को ज्ञानी होने का दावा करते हैं, उनकी बुद्धि भी इस संबंध में संशयात्मक होती है, क्योंकि वो कैसे हैं, मोहित हैं, उनकी बुद्धि पर एक आवरण पड़ा हुआ है। इसलिए अब तुमको बता रहा हूँ कि कर्म क्या है, और जो हमने कल पढ़ लिया, और इस भाव को जान करके तुम अशुभात मोक्ष से, अशुभात अर्थात जो अमंगल है उससे मुक्त हो जाओगे। अब आगे वो कहते हैं कर्मणो ही अपि बोद्धव्यम बोद्धव्यम च विकर्मणा अकर्मणश्च बोद्धव्यम गहना कर्मणो गति, कि कर्म को भी जानना चाहिए। बुद्ध बोद्धव्यम अर्थात ज्ञान का विषय है, उनको भी जानना आवश्यक है, अर्थात कर्म पर विचार करना भी आवश्यक है। विकर्मणाचा बोद्धव्यम, जो विकर्म है तो विकर्म का भी, विकर्म हम किसे कहेंगे, जिनको शास्त्र में निषिद्ध कर्म माना गया है, शास्त्र वर्जित हैं, उनको हम विकर्म कहते हैं। तो उनका भी विचार करना आवश्यक आवश्यक है। यदि हमें ये बात पता ही नहीं होगी शास्त्र में किसका निषेध किया है, किन कर्मों का नहीं करना चाहिए, निषेध है, और जब तक हमें ये पता नहीं होगा तब तक हमारी ये जानने की चेष्टा भी नहीं होगी कि उनका निषेध क्यों किया गया है, क्योंकि विवेक बुद्धि वहीं से जागृत होती है। जब हमें ये कहा जाता है ये कार्य नहीं करना, तो पहला प्रश्न उठता है कि क्यों नहीं करना। तो जो हम कहते हैं शास्त्र विहित कर्म करने चाहिए, तो ये भी है कि शास्त्र में कुछ ऐसे कर्म हैं जिनका निषेध किया गया है, तो वो उनका फिर हम उसको अपनी सामाजिक जो स्थिति है, जो हमारा जो लोक है, जो सामाजिक दशा है, उन सब बातों का ध्यान में रखते हुए, उनका अध्ययन करते हुए हमें उसके औचित्य को प्रतिपादित करते हैं कि यदि उन कर्मों को किया जाए तो समाज में किस प्रकार से उच्छृंखलता बढ़ सकती है, किस प्रकार से अनाचार बढ़ सकता है। तो वो कहते हैं कर्म को भी जानना चाहिए, कर्म का भी विचार करना चाहिए, विकर्म का भी विचार करना चाहिए, अकर्मणश्च बोद्धव्यम, और अकर्म का भी विचार करना आवश्यक है। अकर्म अर्थात जो हम कहते हैं कि अकर्म, जो कर्म नहीं है उसको हमने कहा अकर्म, तो अकर्म के स्वरूप को भी जानना चाहिए। गहना कर्मणो गति, क्योंकि कर्म का जो गति है, जो तत्व है, वो अत्यंत गहन है, गंभीर है। तो यहाँ पर वो एक प्रकार से उन्हें स्पष्ट कर दिया है कि केवल ये कह देने से ही कि कर्म करना चाहिए, आप उसको नहीं समझ सकते, क्योंकि जो कर्म है वो शास्त्र विहित क्रिया को हम करते हैं, किसी हमें जो परंपरा से प्राप्त हो रही है कि ये करना चाहिए तो हम उनको करते हैं। विकर्म को भी जो शास्त्र वर्जित कर्म है उनके भी, जिसे अभी हमने कहा कि यदि हम उसको पता नहीं होगा तो हम उसके औचित्य को कैसे समझ पाएंगे, तो उनको भी जानना आवश्यक है। और अकर्म का अर्थ कर्म ना करने को, यानी कि जहाँ पर चुपचाप बैठना है तो उसके रहस्य को भी समझना चाहिए, क्योंकि कर्म, अकर्म और विकर्म, ये जो तीनों बातें कही गई हैं, तीन प्रकार कहे गए हैं, उनका यथार्थ स्वरूप जानना अत्यंत गंभीर है, अतः उनको पहले समझना आवश्यक है। यहाँ इस संदर्भ में हम कह दें कि कहते हैं कि जो कर्म है वो मोक्ष का साधन है, है ना, बगैर कर्म के हमारी मोक्ष भी संभव नहीं है, तो इसलिए उसको भी जान, उस कर्म के स्वरूप को जानना आवश्यक है। जिसे हमने कहा कि वेदों में कहा जाता है कि कुछ नित्य क्रियाएं हैं, नैमित्तिक है, किसी कारण से की जाती हैं और काम्य रूप है। इस प्रकार से उनके जो साधन हैं, जो द्रव्य उपार्जन आदि रूपों से उनके जो अलग-अलग भाव हैं, तो उनको जब प्राप्त होकर के कर्म जो किया जाता है विकर्म कहलाते हैं। तो उस विकर्म के विषय में भी हमारा ज्ञान होना आवश्यक है। तो किस प्रकार से हमें कर्म, विकर्म और अकर्म को समझना है, इस संबंध में यहाँ पर कृष्ण ने संकेत मात्र किया है। उन्होंने यहाँ पर इसका कोई विस्तार पूर्वक विवेचन नहीं किया है, लेकिन एक संकेत कर दिया है कि जो कर्म है वो जो हमें बाहर से दिखाई पड़ रही है कि हाँ कोई क्रिया हो रही है, उसको हम कर्म कहते हैं। जो चीज़ें दिखने में बुरी लगती है, जैसे हमने कहा ना कि यदि हमें ये पता नहीं हो जिसका निषेध किया जा रहा है तो उस निषेध के औचित्य को हम तब तक सिद्ध नहीं कर सकते जब तक कि हमें वो अमांगलिक ना लगे, या कहें कि हमें वो उसका स्वरूप जो है उसमें कल्याण की भावना नहीं है, लोक कल्याण की भावना नहीं है, इसलिए उसको विकर्म कहा। जो हम निषेध किसका करते हैं, जिसको करने से लोक का कल्याण नहीं हो रहा या व्यक्ति का कल्याण नहीं हो रहा। तो इसको हम अगर सामान्य भाषा में कहें तो ये भी कह सकते हैं कि जो क्रियाएँ देखने में बुरी लगती हैं, अब इसको हम अश्लील और श्लील भी, भी अश्लील हम तभी कहते हैं ना जो कि हमें वो दिखने में अच्छा नहीं लग रहा है, हम उसको स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। तो इस प्रकार से उन विकर्मों का भी स्वरूप जानना चाहिए। और अकर्म अर्थात जिसमें हमें बाह्य रूप से हमारी जो दृष्टि जिसको होते हुए नहीं देख पा रही है, तो उस कर्म के अभाव, इन तीनों के स्वरूप को दिखा समझना होगा। और इस क्रम में वो आगे कहते हैं, कर्मणि अकर्म यह पश्येत अकर्मणि च कर्म यह स बुद्धिमान मनुष्येषु सा युक्ता कृष्ण अकर्म कृत, कृष्ण कर्म कृत। ये क्या कहते हैं यहाँ पर कि कर्मणि अकर्म यह पश्येत, कि जो कर्म में अकर्म को देखता है, कर्म में अकर्म को देखना। अभी हमने जो कहा कर्म क्या है, जो हमें दिखाई पड़ रहा है, अकर्म क्या है, जहाँ हमें क्रिया होती दिखाई नहीं पड़ रही। तो जब कर्म में अकर्म को देखता है और जो अकर्मणि कर्म और जो अकर्म में कर्म को देखता है, वास्तव में वो मनुष्य बुद्धिमान है। और वो कैसा है, समबुद्धि सबुद्धिमान मनुष्येषु या युक्ता कृष्ण कर्मकृत, और वास्तव में वही कर्मयोगी है। सा युक्ता योगी है, युजर योगे से ही बना है, तो वही वास्तव में योगी है जो संपूर्ण कर्मों को कृष्ण कर्मकृत, जो संपूर्ण कर्मों को अर्थात विधि के अनुसार करने वाला है, समस्त कर्मों को करने वाला। तो वास्तव में कर्म करने वाला क्या है कि वो कर्म में अकर्म को देखे, अर्थात जो एक क्रिया हो रही है उन क्रियाओं को करते हुए भी उसका जो मन है वो स्थिर हो गया। इसको यूँ समझे, उसका मन जो है वो स्थिर है। इसको आप ये एक कथा से समझ सकते हैं कि एक राजा था और उसके यहाँ कोई उससे मिलने आता है और उससे वो मोक्ष का स्वरूप या वो एक ध्यान का एकाग्रता के बारे में पूछता है कि ध्यान एकाग्र करना चाहिए कि या उसका क्या रहस्य है। वो पूरी लंबी कथा में नहीं जाऊंगी, यहाँ मैं बहुत संक्षेप में बता रहे हैं। तो वो उस व्यक्ति से कहता है कि तू सिर के ऊपर उसके एक घड़ा रखवा देता है पानी से भरा, और कहता है कि पूरे नगर का जो चक्कर लगा है ना, पूरे नगर का चक्कर लगा के आओ और पानी का एक बूंद भी छलकना नहीं चाहिए, नहीं तो तुमको मृत्युदंड दे दिया जाएगा। वो व्यक्ति जब जाता है वहाँ से लेके, तो उसका सारा ध्यान जो है वो उस घड़े पे रहता है कि पानी उससे छलक नहीं जाए। और ऐसी स्थिति में वो किसी भी प्रकार से उसका ध्यान भटकता नहीं, वो सारे नगर को देखता है। उसको कहता है राजा कि तू पूरे नगर को देख करके आ। तो जब वो वापस आता है तो राजा उससे पूछता है कि भाई तूने क्या देखा? तो वो कहता है कि मेरा तो सारा ध्यान जो है वो इस बात पे था कि घड़े से पानी ना छलक जाए। और उस स्थिति में आकर के वो समझता है कि वास्तव में जीवन मुक्त का स्वरूप क्या है। ये कथा जनक के संबंध में है, राजा जनक के संबंध में है। उतने विस्तार में हम यहाँ नहीं कहे हैं, क्योंकि वो व्यक्ति उसके ऊपर कहता है कि आप सम, राजा होते हुए भी किस प्रकार से स्वयं को जीवन मुक्त रह लेते हो। तो वो कहता है जिस प्रकार से तूने सारे नगर में तू घूम के आया, लेकिन तेरा सारा का सारा ध्यान तेरे इस घट के ऊपर था कि इससे पानी ना छलक जाए, कि तेरे मन में प्राण भय का, कि तुझे अपने प्राणों का संकट दिखाई पड़ा था, उसी प्रकार से मैं भी अपना सारा राज्य कार्य करते हुए अपने जो मन है उसको केवल एक ईश्वर में स्थापित कर लिया है, जिसके कारण वो कहीं इधर उधर नहीं भटकता। तो इस प्रकार से हम इस कथा के माध्यम से कि वो सारे कर्मों को करते हुए यदि उसका मन स्थिर है तो वो अकर्म कहलाएंगे। ये बात इस छोटी सी कहानी से आपको स्पष्ट हो गई होगी कि जो कर्म में अकर्म को देखता है और जो अकर्म में कर्म देखता है वो मनुष्यों में बुद्धिमान है। सा मनु मनुष्येषु, वो वास्तव में मनुष्यों में बुद्धिमान है, सा बुद्धिमान। कैसा है वो? युक्त योगी है। कैसा है? कृत्स्न कर्मकृत, और समस्त कर्मों को करने वाला है, संपूर्ण कर्मों का संपादन करने वाला है, निष्पादन करने वाला है। तो एक प्रकार से वो कर्म करते हुए भी मुक्त है। और यही व्यक्ति का जो है जीवन का उद्देश्य भी होना चाहिए, क्योंकि जो शरीर हमको प्राप्त हुआ है उस शरीर का निर्वाह करते हुए ही हमें अपने मोक्ष प्राप्ति के लिए प्रयत्न करना होता है। तो यहाँ जो शरीर है वो किससे बना है? हम जो हमारी इंद्रियां हैं वही तो विषयों का ग्रहण कर रही हैं। मन यदि उसके साथ संयुक्त नहीं हो तो भी हमें विषयों का ग्रहण नहीं होगा, यदि बुद्धि उसमें युक्त नहीं हो तो भी हमें नहीं होगा। तो जो हमारी इंद्रियां हैं, मन है, बुद्धि है, वो स्वभाव से क्या है, कर्म करने का या होने का जो है उसको व्यक्ति को गतिशील रखने के लिए निरंतर लगी रहती हैं, अर्थात कोई ना कोई कार्य व्यक्ति करता रहता है। और इस प्रकार से उसका जो देह का अभिमान है वो कर्म की गतिशीलता के लिए पर्याप्त तो होता है। देह का अभिमान ध्यान होना, अर्थात जब तक आपको इस देह को धारण करे हुए हैं तब तक आपको उसका भी ज्ञान है और उस देह के माध्यम से ही आप मोक्ष प्राप्त करने के लिए गति करते हैं। और जब व्यक्ति इस प्रकार से दोनों में एक संतुलन स्थापित कर लेता है, जब उसका जो चित्त है वो शुद्ध हो जाता है और अपने उस स्थिरता को प्राप्त करते हुए भी, जिसे हमने कहा है कि जो चित्तवृत्ति निरोधा, जो चित्तवृत्तियों का निरोध है, उसको हम योग कहते हैं। तो यहाँ जो वो समस्त चित्तवृत्तियों का निरोध हो जाता है, जब हमारे जो जिसके द्वारा हमारा जीवन यापन हो रहा है, वो तो यांत्रिक क्रियाएँ हो जाती हैं और जो हमारा मन है उस परम तत्व में स्थिर हो जाता है। तो इस प्रकार से इन दोनों के बीच में संतुलन साधते हुए जो व्यक्ति रहता है, वास्तव में वही योगी है। और अब इसी को वो आगे क्या बता रहे हैं? यस्य सर्वे समारंभा, यस्य सर्वे समारंभा काम संकल्प वर्जिता ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम तम आहु पंडितम बुध बुधा। कि यस्य सर्वे समारंभा, यस्य जिस व्यक्ति के, जिस पुरुष के सर्वे समस्त जो कार्य हैं वो आरंभ यानी सभी कर्मों का जो आरंभ है, काम संकल्प वर्जिता, काम अर्थात जो उपभोग की जो अभिलाषा है, उसकी जो तृष्णा है, उससे काम संकल्प अर्थात जब हम कोई भी कार्य करते हैं तो हम संकल्प लेते हैं कि उस उद्देश्य से जो वैदिक क्रियाएं की जाती थी, यज्ञ किए जाते थे, उसके पहले संकल्प लेने का विधान था कि मैं इस उद्देश्य से ये कर्म में प्रवृत्त हुआ हूँ। तो जब वो काम संकल्प अपनी इच्छा के संकल्प से वर्जित हो जाते हैं, रहित हो जाते हैं, ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम तम आहु पंडितम बुधा, तब ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम, ज्ञान रूपी अग्नि के द्वारा जिसके समस्त कर्म, कर्माणम समस्त कर्म भस्म हो गए हैं, अग्नि के द्वारा दग्ध हो गए अर्थात भस्म हो गए हैं, बुधा पंडितम आहु, उस व्यक्ति को जो बुध यानी ज्ञानी व्यक्ति हैं वो पंडित यानी कि बुद्धिमान कहते हैं। पंडा माने आपको पहले ही बताया कि पंडा का अर्थ होता है बुद्धि, और जो उस बुद्धि को धारण करने वाला है वो पंडित कहलाता है। तो यहाँ पे जिसके समस्त जो कर्मों का आरंभ है, यानी कि वो जो भी कर्म कर रहा है वो अब इसको सामान्य भाषा में क्या संकल्प रहित हो गया। संकल्प रहित होने का कि कैसे संकल्प से रहित हो गया? काम संकल्प वर्जिता। काम संकल्प अर्थात आप किसी इच्छा से, किसी उद्देश्य से, जिसको प्राप्त करने की इच्छा का संकल्प लेकर आप काम करते हैं तो वहाँ पर उस प्राप्त को प्राप्त करने की चेष्टा करते हैं, आपकी फल में आसक्ति है, ये स्पष्ट हो जाता है। तो जब वो काम संकल्प वर्जिता, काम संकल्प से रहित हो जाते हैं, आपके इच्छा का वहाँ पर त्याग हो गया, काम का त्याग हो गया, निष्काम हो गए, तो इसका अर्थ ये होता है कि ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम, कि ऐसे व्यक्ति के जो कर्म है वो ज्ञान रूपी अग्नि से भस्म हो गए हैं, जैसे बीज भुन जाते हैं तो ज्ञान रूप अग्नि से दग्ध हो गए हैं। तम आहु पंडितम बुधा, तो ऐसे पुरुष को जो बुध हैं, जो ज्ञानी व्यक्ति हैं, वो पंडित कहते हैं। अर्थात जिस प्रकार से यदि बीज को भून दिया जाए तो उसमें अंकुरण की क्रिया नहीं होती है, तो उसी प्रकार से यदि कर्मों को भी हम निष्काम भाव से करने लगे तो वो बंधन का कारण नहीं होते। ये बिल्कुल आपके जो जीवन में प्राप्त होने वाले अनुभव है जो आप देखते हैं कि यदि हम क्षेत्र में, खेत में जब बीज डालते हैं तो उसका अंकुरण होता है, क्योंकि उनमें सामर्थ्य है उस जिस चीज़ का भी बीज है उसको प्रकट करने की, वो पदार्थ उसके अंदर छिपा हुआ है। लेकिन यदि उस बीज को भून दिया जाए तो फिर अंकुरण संभव नहीं है, यानी कि अब उसकी वो जो सामर्थ्य थी उसको अब उस हमने वहाँ पे समाप्त कर दिया और अधिक उत्पन्न करने की। तो उसी प्रकार से यदि कर्मों का संपादन निष्काम भाव से किया जाए, उसमें से आसक्ति का त्याग कर दिया जाए, काम संकल्प से रहित होकर के यदि हम उसी कर्म को करेंगे तो फिर वो हमें कर्म के बंधन में नहीं पड़ना पड़ता, हमें जरा मृत्यु के बंधन में नहीं पड़ पड़ना पड़ता, हम मुक्त हो जाते हैं। अब उसी को आगे क्या कह रहे हैं, त्यक्त्वा कर्म फलासंगम, जो आपको अभी बात कही कि कर त्यक्त्वा कर्म फलासंगम नित्य तृप्तो निराश्रया कर्मण्य अभिप्राय अभिप्रवृत्तोपि नैव किंचित करोति सा। कर्म फलासंगम त्यक्त्वा, कि अब ऐसा व्यक्ति जिसे हमने कहा, कृष्ण ने कहा कि मैं आप तक काम हूँ, मुझे कर्म की आवश्यकता नहीं है, फिर भी मैं कर्म कर रहा हूँ, तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि जो व्यक्ति कर्म फल की आसक्ति का त्याग करके, और कैसा है वो, नित्य तृप्ता, वो नित्य तृप्त रहने वाला है, उसकी कोई कामना शेष नहीं रह गई। तृप्त है व्यक्ति अर्थात उसके अंदर किसी भी फल की अभिलाषा शेष नहीं रह गई। तो जो नित्य तृप्त रहने वाला व्यक्ति है वो कर्म के फल में आसक्ति का, कर्म फला संगम, कर्म से फल आसक्ति, तो कर्म फलेषु जिसकी, कर्म फल में जिसकी आसक्ति नहीं है, उसका त्याग करके सदैव तृप्त रहने वाला, अर्थात फल प्राप्त करने की जिसमें अभिलाषा नहीं है, उसके मन में निराश्रया, आश्रय रहित है, जिसके मन में कभी व्याकुलता उत्पन्न नहीं होती है। कर्मणि अभिप्रवृत्तो अपि नैव किंचित करोति सा, तो ऐसा व्यक्ति भले ही कर्म में प्रवृत्त हो, कर्मणि अभिप्रवृत्तोपि, कर्म में प्रवृत्त होने पर भी सा किंचित ना करोति, वो कुछ भी नहीं करता, अर्थात वास्तव में वो अकर्मी, वो कर्म कर रहा है, आपको कर्म करता दिखता रहा है, लेकिन फिर भी वो व्यक्ति व्यक्ति जो है कर्म नहीं कर रहा था, तो वो उसको हम कर्म की श्रेणी में नहीं रख रहे। तो ये जो इन्होंने इसके पहले कहा कि जो व्यक्ति के अंदर ईश्वर उपासना की उत्कंठा जागृत हो गई है, उसके प्रत्येक क्रिया को वो ईश्वर को समर्पित करने में समर्थ हो गया है, वही व्यक्ति कर्म, अकर्म और विकर्म को समझ सकता है। और जो इसके पहले का कि जो कर्म में अकर्म को और अकर्म में कर्म को देखता है, क्योंकि विकर्म का अंतर्भाव इसी में हो जाता है, क्योंकि जो हम कह रहे हैं कि शास्त्र निषिद्ध कर्म है, वेद निषिद्ध कर्म है, उसको हम विकर्म कह रहे हैं। तो जब वो निषिद्ध कर्म है तो उसको हम कर्म की श्रेणी में कब रखेंगे? जब वो बंधन का कारण है। और नहीं तो जब हमें उसकी अनुपयोगिता समझ में आ गई तो हम उन कर्मों को करेंगे ही नहीं। तब हमें अकर्म का स्वरूप स्पष्ट हो जाएगा कि कर्म करते हुए किस प्रकार से व्यक्ति अकर्म को समझ सकता है। तो यहाँ पर वो उसको और स्पष्ट कर देते हैं, बिल्कुल स्पष्ट भाषा में बता देते हैं कि जो व्यक्ति कर्म फल में आसक्ति का त्याग करके नित्य तृप्त हृदय से निराश्रया, आश्रय रहित अर्थात किसी भी कामना का जो आश्रय नहीं है, कर्मणि, कर्म में प्रवृत्त होते हुए भी वो कुछ नहीं करता है। इसी को जो है अगर हम कहें कि भगवान शंकर ने, आचार्य शंकर कहते हैं कि ज्ञान के प्रभाव से कर्मों में अभिमान और जब फलासक्ति का त्याग करके व्यक्ति तृप्त हो जाता है, पूर्ण काम हो जाता है, विषय कामनाओं से रहित हो जाता है, इसे उन्होंने कहा विषय का त्याग करके काम संकल्प वर्जिता, जो पिछले श्लोक में कहा, तो विषय कामना से रहित हो गया है तो वास्तव में वो आश्रय से रहित है। आश्रय से रहित क्यों कहा? क्योंकि वहाँ पे किसी फल की आशा नहीं है। तो आश्रय लेकर मनुष्य क्या करता है कि जिस फल का आश्रय लेकर के वो कार्य करता है, जैसे इसके पहले कहा कि उसके अंदर काम का अभाव हो गया, यानी कि फलासक्ति भी चली गई और फल का आश्रय लेकर के वो कार्य नहीं कर रहा, क्योंकि हम जो भी यज्ञ आदि क्रिया सामान्यता करते हैं वो किसी ना किसी उद्देश्य को लेकर, लक्ष्य को लेकर, किसी इच्छा के साथ, काम के संकल्प के साथ प्रारंभ करते हैं। तो यदि हमने उस संकल्प का ही त्याग कर दिया कि फलासिद्धि में हमारी आसक्ति नहीं है, तो वो आश्रय का त्याग हो गया। यहाँ पे ये निराश्रय का अर्थ है। तो कहते हैं कि उसमें वो आश्रय लेकर के मनुष्य पुरुषार्थ करता है, किसी कार्य में प्रवृत्त होता है, तो उसका ऐसे व्यक्ति जो है वो लोक और परलोक, यही लोक और परलोक के इष्ट फल साधन रूप आश्रय से रहित हो जाता है। और ऐसा व्यक्ति क्या होगा, क्योंकि जब उसने कामना का ही त्याग कर दिया तो वो क्या है, ज्ञानी है और वो कर्म वास्तव में अकर्म ही है, यानी कि वो जीवन यापन के लिए, लोक कल्याण के लिए कर्म कर रहा है, लेकिन वास्तव में वो अकर्म की श्रेणी में आ जाते हैं, क्योंकि आत्मा क्या है, निष्क्रिय है, है ना। तो निष्क्रिय होने के कारण आत्मा क्या है, ज्ञान से संपन्न है, और अपना कोई प्रयोजन ना रहने के कारण, उसका कोई उद्देश्य नहीं रहने के कारण ऐसे पुरुष को साधना का साधन जो है उसके साधनों के सहित कर्म का त्याग कर देता है। और उन कर्मों से जब वो निवृत्त हो जाता है, उसे संभव नहीं है, यानी कि यानी जिसे उन्होंने कहा, अगर आपको देखें पिछले अध्याय में कि कि व्यक्ति एक क्षण भी कर्म करे बगैर नहीं रह सकता, न जातु अकर्मकृत न कश्चित क्षणमपि जातु, कि व्यक्ति एक क्षण भी कर्म किए बगैर नहीं रह सकता। तो उस स्थिति में कि जब उसके अंदर फलेच्छा का त्याग कर दिया है, उसका अपना कोई उसमें स्वार्थ नहीं रह गया है, उस काम का उसने त्याग कर दिया है, निष्पूर्ण निष्काम हो गया है, ऐसी स्थिति में क्योंकि वो कर्म करे बगैर नहीं रह सकता, कर्म करना मनुष्य का स्वभाव है, ऐसी स्थिति में वो जो कर्म करता है वो अकर्म की श्रेणी में आ जाता है। और ऐसे व्यक्ति के लिए उन्होंने कहा है कि वास्तव में वो कुछ करता ही नहीं, वो अकर्मी, वो जो कुछ भी कर रहा है वो अकर्म की श्रेणी में आ जाता है।
और जब ये स्थिति को प्राप्त हो जाता है, यानी कि जो उसके जो नित्य कर्म है, नैमित्तिक कर्म है, उन सभी कर्मों को वो अकर्म की श्रेणी में परिवर्तित कर देता है, उसे निर्लिप्त भाव से वो संपन्न करता है। या कह दें हम सामाजिक व्यवहार के लिए, लोक व्यवहार के लिए वो उन कार्यों को करता है। तो ऐप क्या कहते हैं कि निराशिर यत चितात्मा त्यक्त सर्व परिग्रह शारीरम केवलम कर्म कुर्वन् आपनोति किल्बिषम। निराशी, आशी माने कामना, इच्छा। तो यहाँ वो कह रहे हैं कि आशा, निराशी अर्थात जहाँ से आशा का त्याग हो गया है, तो आशा या जिसकी उपभोग की वासना है उससे जो रहित है, उनसे जो विरक्त है, ऐसा व्यक्ति त्यक्त सर्व परिग्रहा, उसने समस्त जो विलास की, भोग की सामग्री है उनका त्याग कर दिया है। अपरिग्रह वाली जो स्थिति है, तो सर्व परिग्रह, तो जो कुछ ग्रहण करने योग्य है उनका उसने सर्वथा त्याग कर दिया है, अर्थात शुद्ध चित्त वाला हो गया है। उस व्यक्ति का जो अंतःकरण है, उसकी जो इंद्रियाँ हैं, यत चित्तात्मा, अर्थात वो उसकी जो इंद्रियाँ हैं वो उसके वश में हो गई हैं, नियंत्रित हो चुकी हैं, अर्थात अब वो स्वतंत्र गति नहीं कर रही, क्योंकि इंद्रियों को ही तो उन्होंने कहा कि इंद्रियाणि पराणि आहु, कि ये इंद्रियाँ जो है वही व्यक्ति को जो है वो कर्म के बंधन में डालती हैं। तो जब उसका अंतःकरण शुद्ध हो जाता है तो इंद्रियाँ स्वयं उसके वशीभूत हो जाती हैं, नियंत्रित हो जाती हैं। तो ऐसा जो व्यक्ति है वो शारीरिक क्रम, शारीरम कर्म, तो ऐसा व्यक्ति शारीरिक कर्म करता हुआ भी, जो शरीर के जो आवश्यक कर्म हैं उनको संपन्न करता हुआ भी किलविषम ना आपनोति, किलविष को अर्थात किसी प्रकार के पाप का भागी नहीं होता है। अर्थात शरीर निर्वाह के लिए जो कर्म किए जाने हैं उनको करते हुए भी वो अकर्म की स्थिति में रहता है। किसके लिए कहा ये बात? निराशी। पहला ही शुरू किया, पहला पद क्या है? निराशी, अर्थात जो आशा रहित है। आशा क्या है? अप्राप्त को प्राप्त करने की जो व्यक्ति के अंदर एक इच्छा होती है, उम्मीद होती है, वो आशा है। तो जिसने आशा का ही त्याग कर दिया तो वो निराशी, या निराशा नहीं है, निराशी, अर्थात उसने उस इच्छा का त्याग कर दिया, निष्काम भाव को प्राप्त हो गया है। ऐसा व्यक्ति जब यतचित्त आत्मा अर्थात भली प्रकार से प्रयास कर पूर्वक जब वो कोई कर्म करता है, जब भी वो कोई कार्य करता है, उसने अपनी समस्त जिसे कहना चाहिए विलास सामग्री अर्थात संपूर्ण भोग सामग्री का परित्याग कर दिया है। इंद्रियाँ जिसके वश में हो गई है, अंतःकरण जिसके वश में हो गए हैं, ऐसा व्यक्ति केवल शारीरिक कर करते हुए शारीरम कर्म अर्थात शारीरिक शरीर के निर्वाह हेतु जो आवश्यक कर्म हैं उनका स्नान ध्यान आदि भी इसीलिए आवश्यक है ताकि उसको स्वस्थ बना रहे, तो उन कर्मों को करता हुआ किलविषम न आपनोति, किलविष को प्राप्त अर्थात पाप को प्राप्त नहीं होता है। और इसी कर, क्रम में वो आगे और स्पष्ट कर रहे हैं, यदृच्छा लाभ संतुष्टो द्वंद्वातीतो विमत्सरा समाः सिद्धौ असिद्धौ च सिद्धावसिद्धौ, यहाँ पे आप संधि हो गई है यादि संधि, च कृत्वापि न निबध्यते। यदृच्छा लाभ संतुष्टो, यदृच्छा इच्छा यानी कि अपनी इच्छा अनुसार, तो अपने स्वाभाविक रूप से जो प्राप्त होने वाली पदार्थ हैं जो हमें प्राप्त हो रही इच्छा लाभ स्वयं प्राप्त होने वाले लाभ से जो संतुष्ट रहने वाला है। द्वंद्वातीतो जो द्वंद्व से अतीत है, निर्द्वंद्व है, किसी प्रकार के मन में ऊहापोह नहीं रह गया, सब प्रकार के द्वंद्वों से जो रहित हो गया है। विमत्सरा जो मात्सर्य रहित है, जिसमें ईर्ष्या भाव नहीं है, सरल है, ऐसा व्यक्ति सभी प्रकार के द्वंद्वों से जो रहित है, जो यश और अपयश में, सिद्धि और असिद्धि में, जिसे हमने पहले भी सिद्धा लाभा लाभौ जया जयौ है ना, जो द्वंद्व हैं उनके बीच में जो समत्व स्थापित करता है, जिसे हमने पहले पढ़ चुके हैं, उसी को यहाँ भी कह रहे हैं सिद्धि और असिद्धि में समः कृत्वा समरूप होकर जाता है। वो कर्म को करते हुए भी, कृत्वा भी कर्म करते हुए भी ना निबध्यते, उसके बंधन से युक्त नहीं होता, अर्थात कर्म बंधन में नहीं पड़ता। जिस बात को उन्होंने कहा था वहाँ पे स्थित प्रज्ञ के स्वरूप में जो बताया था कि सुख दुख के समय कृत्वा लाभा लाभौ जया जयो, वहाँ भी यही बात कही थी कि द्वंद्वों के बीच में जो समाहार की स्थिति ले आता है, उसके बीच जो संतुलन को साध लेता है वो योगी है। अब पुनः वो उसी बात को यहाँ पर पुनः इतने व्याख्या के बाद फिर वही बात कहते हैं कि यद ऋच्छा लाभ संतुष्ट हो, जो भी उसको प्राप्त हुआ है, जो भी उसको प्राप्त हुआ है अर्थात बिना चेष्टा के, उसके लिए उसने प्रयास नहीं किया है, तो बिना इच्छा के जो उसे स्वतः प्राप्त हुए हैं उन्हीं पदार्थों से साथ जीवन में उसे जो कुछ सहज भाव से प्राप्त हो गया है उससे वो संतुष्ट है। वहाँ पर ये प्रश्न नहीं है, ये शिकायत नहीं है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है या मुझे ही क्यों मिला। इसीलिए उसको दूसरा जो पद है वो कहते हैं द्वंद्वातीत, तो संत द्वंद्व से जो अतीत है, अर्थात जो द्वंद्व है सुख दुख इत्यादि, जय पराजय इत्यादि, उनसे जो परे चला गया है, अर्थात वहाँ उसका कोई मूल्य नहीं रह गया उन द्वंद्वों का। विमत्सरा, जो ईर्ष्या का जहाँ सर्वथा अभाव हो गया है कि उसके पास ये है मेरे पास नहीं है, तो इस प्रकार से जो विकृतियाँ हैं, उनसे जो ऊपर उठ गया है, उन विकारों पर जिसने विजय प्राप्त कर ली है, अपने द्वंद्वों से जो परे हो गया है, ऐसा व्यक्ति सिद्धि और असिद्धि में, यहाँ फिर वही सिद्धि और असिद्धि की बात हो गई कि सिद्धि और असिद्धि में समान भाव अपनाकर कर्म करता हुआ भी उन कर्मों के द्वारा बंधन में नहीं पड़ता है। यहाँ पर आपको एक बार इस जो श्लोक पढ़ाए जा रहे हैं, यदि द्वितीय अध्याय का, तृतीय अध्याय का आपने अच्छी तरह से अध्ययन नहीं किया है तो निश्चय ही इन श्लोकों को आप समझ नहीं पाएंगे, इसके अभिप्राय को नहीं समझ पाएंगे। तो इस श्लोकों को समझने के लिए, इनको जानने के लिए आपको स्थित प्रज्ञ का स्वरूप भी स्पष्ट होना चाहिए दिमाग में, क्योंकि वहाँ स्थिति वही तो बताई गई जो ज्ञान दिया है कि स्थित प्रज्ञ का स्वरूप जो बताया है कि वो व्यक्ति जो है संसार से मुक्त हो जाता है। कर्म का आवश्यकता क्यों बताई? क्योंकि कर्म किए बगैर नहीं रह सकता। इसीलिए अब यहाँ पे कर्म संन्यास की जब बात करते हैं तो वहाँ पर यदि उन दोनों का स्वरूप स्पष्ट नहीं है, कर्म का स्वरूप स्पष्ट नहीं है, स्थित प्रज्ञ का स्वरूप स्पष्ट नहीं है, तो निश्चय ही आप इन श्लोकों के अर्थ को, उसके मर्म को नहीं समझ पाएंगे। इसलिए जब इन श्लोकों को पढ़ते हैं तो आप पुनः उस तरफ देखिए, अपने जो पुराने जो भेजा हुआ है आपको सामग्री दी गई है, उस अध्ययन सामग्री को आप पढ़िए, उसको बार-बार पढ़ेंगे तो इसको आप और भी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। धन्यवाद।